करते हैं कमेंटेटर हमारे मित्र तेज सर भी जुड़ चुके हैं, हमारे स्कोरर भी काफी अच्छी स्कोरिंग अब तक कर रहे हैं। तो जाएंगे मैच की तरफ। संकेत पहला ओवर लेके, संकेत की पहली गेंद बड़ा हिट करना चाहते थे, बल्ले का किनारा और पहली गेंद पर बड़ा झटका यहां लगता हुआ और संकेत ने कामयाबी हासिल की और पहला झटका लगता हुआ टीम शंकर इलेवन उड़ीसा को।
आपने क्या लगता है सर, आप जब जान रहे हैं आप एक मैच हार चुके हैं, उस पर ये दूसरा मैच पहली गेंद, क्या इस तरह से आप जोखिम ले सकते हैं? एज लगा और सीधा आउट, क्या कहेंगे आप? ये एक ऐसा शॉट है, कोई जवाबदारी वाला शॉट नहीं है।
cricket है सर, शुरुआत तो बड़े हिट से करना चाहते थे, थोड़ी सी धीमी गति से गेंद आई थी, मगर ये गेंदबाज ऐसा है संकेत विकेटों के दोनों तरफ गेंद घुमाना जानता है। कृष्णा मंगराज, कृष्णा मंगराज आउट होकर वापस लौट चुके हैं, नए बल्लेबाज उनके जगह लेने के लिए मैदान के अंदर सौरभ सैनी। सौरभ सैनी मैदान के अंदर पहले गेंद पर विकेट आने से कॉन्फिडेंस तो जरूर बड़ा होगा गेंदबाज संकेत का, मगर यहां से एक मौका है सभी के लिए, जो बल्लेबाजी के लिए मैदान के अंदर गए हैं उन्हें भी मौका है और सौरभ सैनी को आज कुछ कर दिखाना है। छह ओवर का मैच है, मैच बड़ा है, छह ओवर का मैच छोटा भी नहीं होता।
और एक बात हमने और भी गौर करी है कि पिछले मैच में शंकर इलेवन ने गेंदबाजी करी थी, इस बार बल्लेबाजी करने का मौका मिला है, तो क्या वो हंड्रेड प्लस कर सकती है, अपनी इस मैच को बचा सकती है? आने वाला समय बताएगा। आपने अच्छे बल्लेबाजी करनी है तब जाकर।
इस बार अच्छा स्ट्रोक सामने की दिशा में खेला, गेंद को रुकाने की कोशिश वहां रही, मिड ऑफ के दिशा में केतन म्हात्रे वहां थे और उन्होंने गेंद रोकी। एक रन से शुरुआत स्कोर किया शंकर इलेवन उड़ीसा की होती हुई और इस मैच को 7070 Sports के जरिए पूरे उड़ीसा में भी देखा जा जरूर जाएगा, क्योंकि उड़ीसा के शंकर इलेवन का मैच है। और यहाँ अगर देखा जाए तो शुरुआत करनी होगी, कुछ कॉन्फिडेंस, सिंगल डबल्स भी लेने होंगे और जब मौका मिलेगा तब बड़े-बड़े स्ट्रोक लगाने होंगे। तो देखना होगा किस तरह से बल्लेबाजी होती है। राजा,
इस बीच गेंद बढ़िया, इस समय हल्के से मिस फील्ड हुई है, तेज गति के साथ बाउंड्री की तरफ जा रही है, दो खिलाड़ी बॉल के पीछे और जब तक फील्ड होता मात्र एक रन, और ऐसे एक रन जो होते हैं आपने दो रन में कन्वर्ट करना होता है। यही आपकी काबिलियत होती है कि किस तरह से एक को दो भी कन्वर्ट किया जाए, रन बढ़ाया जाए। ऐसे सिंगल से कुछ होना है नहीं। एक बड़ा मैच है दोनों टीमों के लिए,
देखना होगा। अच्छी गेंदबाजी संकेत के द्वारा अब तक। बल्लेबाज सौरभ ओहो, संकेत फिर एक बार बेहतरीन गेंदबाजी का नजारा यहाँ दिखाते हुए और क्यों मैं यहाँ आया हूँ पनवेल महाराष्ट्र से गुजरात तक का सफर तय करके पहले ओवर में दूसरा झटका याद देते हुए।
जी हाँ बिल्कुल ब्लैक होल पे डाला था और बल्लेबाज को संभलने का मौका नहीं। बैट और पैट के बीचों बीच खासे निराश सौरभ, काफ़ी उम्मीदें थी इस खिलाड़ी से टीम को, शंकर इलेवन को। काफ़ी निराश किया है। अब देखते हैं आने वाले बल्लेबाज किस तरह से अपना परफॉर्म करते हैं, रन को आगे ले जाते हैं, अरबाज जा रहे हैं। सेंटी
इस बार थोड़ी आगे गेंद की और जड़ में करना चाहते थे और सेंटी नए बल्लेबाज मैदान के अंदर सेंटी आ चुके हैं।
सेंटी।
देखना होगा सेंटी पहले ही ओवर में दो झटके लग चुके हैं। यहाँ से पारी को संभालना होगा, सिंगल डबल्स भी लेने होंगे और ना ही कि हर एक गेंद पर चौके छक्के लगाने। इसके पहले का मैच सौ की जरूरत नहीं है। इसके पहले का मैच हमने देखा साठ पैंसठ पर भी मैच अच्छी बन सकती है और जीत भी हो सकती है। इसके पहले मैच में हमने देखा है, तो ना ही सौ रन की जरूरत है, सिंगल डबल्स और जब आपको मौका मिलेगा बड़े बड़े स्ट्रोक आप उस वक्त लगा दो, तो वो यहाँ करना होगा टीम ओडिशा के लिए। मगर इलेवन वॉरियर यहाँ इस समय अच्छा खेल रही है क्योंकि संकेत की जो गेंदबाजी है अब तक काफ़ी बेहतरीन रही है। सेंटी सेंटी बल्लेबाजी के लिए, मगर गेंदबाजी के लिए फिर एक बार संकेत पाटिल काफी बेहतरीन गेंदबाजी की है अब तक। इस बार अंदर की तरफ आती हुई ये गेंद काउ कॉर्नर की दिशा में इस गेंद को खेला और एक रन से स्कोर आगे जाता हुआ तीन रनों पर, जबकि पहले ओवर में क्या गेंदबाजी की है। पावर प्ले में बड़े बड़े स्ट्रोक लगाने होते हैं, गैप में भी स्ट्रोक करने लगाने होते हैं, मगर इस गेंदबाज ने दो झटके दिए और सिर्फ तीन रन खर्च किए।
जी हाँ लाजवाब गेंदबाजी, पूरी तरह से अनुशासन में कप्तान का दिल जीता है इस गेंदबाज ने कि किस तरह से मैच पर पकड़ बनाई जाती है।
इस बार लॉफ्ट तो जरूर किया है, गेंद हवा में, खिलाड़ी गेंद के नीचे और एक विकेट का यहाँ पतन होता हुआ। क्या बेहतरीन कैच लपका है, करण मोरे थे वहां और पहले ही ओवर में तीन विकेट हासिल किए हैं। बेहतरीन तीन रन देकर तीन विकेट लेना काफी बड़ी बात है और संकेत ने इस मैच में वो किया है। सर, आप उड़ीसा, छत्तीसगढ़ यहाँ से बिलोंग करते हैं, किस तरह का cricket होता है उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में?
जी हाँ काफ़ी क्राउड होता है सर। सबसे पहले बता दूँ चालीस पचास हज़ार के ऊपर। जो आपके यहाँ जो व्यवस्था है, टेक्नोलॉजी है, उसमें थोड़ा हम कम है, लेकिन अगर भीड़ की अगर बात करें, लोगों का जुनून की अगर बात करें, वो काफ़ी ज़्यादा है। और मैं तो चाहूँगा आप अपनी पूरी टीम के साथ छत्तीसगढ़ और उड़ीसा आएँ और एक बिग बैश करें।
तो ज़रूर कोशिश रहेगी और तारिफ सैयद साहब और हेमंत बनियाल साहब की यही सोच है कि भारत के हर एक राज्य में जाके cricket जहां करे। गौरी नए बल्लेबाज मैदान के अंदर और काफी मात्रा में भारत में tennisballcricket काफी मशहूर है। अरे कितने ओवर के मैच होते हैं आपके इधर जो उड़ीसा में?
जी हमारे यहाँ का बेसिकली अगर हम बात करें तो 20 ओवर और 15-15 ओवर के मैच होते हैं, क्योंकि एक दिन में एक मैच रखा जाता है और पब्लिक को बिल्कुल बांध के रखा जाता है। छः छः ओवर में थोड़े से बोर हो जाते हैं वो कि क्या देखने को मिलेगा, लेकिन टीम अगर ऐसी हो तो तीन तीन ओवर का ही मैच मजा आने वाला है सर।
जरूर यहाँ से भी कमबैक हो सकता है, ये cricket का खेल है। सुल्तान गेंदबाजी के लिए और एक ऐसे गेंदबाज जो गेंद को दो विकेटों के दोनों तरफ घुमाने में कामयाब रहते हैं।
और थोड़ी
तीन विकेट जा चुके हैं और तीन रन बने हैं, मगर cricket है, कुछ भी हो सकता है। शुरुआत अच्छी नहीं रही मगर अंत अच्छा हो सकता है और उसी के लिए बल्लेबाजी करनी होगी। और यहाँ से विकेट गए हैं, ये भूलना होगा और अब हम मैदान में हैं दोनों, तो हमें कुछ करना होगा, इसी तरीके से खेलना होगा। चार रन बने हैं जबकि दूसरा और प्रगति पर। पहले मैच में हार हुई थी इस टीम की, दुबई टीम की, मगर इस मैच में एक अच्छे इरादे से उतरी है। दूसरी तरफ भी पहले मैच में ज़्यादा रन खर्च किए थे उड़ीसा टीम ने, मगर इस मैच में भी थोड़ी सी हालत ख़राब है शुरुआती में, मगर यहाँ से सैनी और सैंटी और गौरी दोनों को यहाँ एक साझेदारी करनी होगी, एक कॉन्फिडेंस यहाँ आपको लाना होगा और उसके बाद आक्रमण भी करना होगा। देखना होगा आने वाले समय में क्या होता है। इस बार बड़ा हिट लगाने की कोशिश रही है और एक बेहतरीन कैच वहां पकड़ते हुए आकाश जांगीड़ गेंद के नीचे और चौथा झटका टीम उड़ीसा को लगता हुआ।
हार्ट ब्रेकिंग होता हुआ सर, मैं क्या बताऊं, ये जो सिचुएशन है, हमारे दर्शक भी थोड़े से निराश हैं, काफी निराश किया है आज शंकर इलेवन के गेंदबाजों ने पहले मैच में। और दूसरे मैच की बात करें तो बल्लेबाजों ने निराश किया है। स्कोर बोर्ड पर देखें तो चार विकेटें, चार रन पर, महज चार रन। दूसरा ओवर प्रगति पर है, जहां 25 से 30 ओवर के मैच में 10 विकेटें संभाल के रखते हैं, यहां आपने एक दशमलव दो गेंदों पे चार विकेटें खो दी हैं। काफी दुखद। क्या यहां से टीम वापसी करेगी या नहीं, आने वाला वक्त बताएगा। जो जो हैं अगले बल्लेबाज,
सर चार विकेट जा चुके हैं, चार रन बने हैं, मगर हमने ऐसे भी बहुत सारे मैच देखे हैं कि चार पांच विकेट शुरुआती में झटके लगने के बाद भी रन बने हैं और आपको रन बनाने होंगे।
ये मुझे,
आपको, आपको ये मौका, मौका होता है बल्लेबाज को खुद को साबित करने का। शुरुआती बल्लेबाज आउट हुए हैं, अभी आपको कुछ कर दिखाना है।
ये आप मुझे सांत्वना तो नहीं दे रहे हैं?
जरूर cricket में कुछ भी हो सकता है, बहुत सारे मैचेस हमने देखे हैं सर। और यहाँ सुल्तान इन, इनके द्वारा और एक बेहतरीन गेंद का प्रदर्शन यहाँ करते हुए सुल्तान, मुंबई से लेकर दुबई तक इनके नाम के भी चर्चा है। इस बार थोड़ी सी रफ्तार ज्यादा थी, व्हाइट बॉल करार दी सुल्तान की ये गेंद, रन बने हैं पांच।
जी हाँ, यहाँ से अच्छी बल्लेबाजी करनी होगी सेंटी और जोजो की जोड़ी को। कुछ तो दिखाना होगा दमखम कि हम में भी है दम।
ड्राइव और बेहतरीन फील्डिंग, मात्र एक रन। ये देखिए किस तरह से विपक्षी टीम हावी होती हुई, जहां चौका होना चाहिए वहां एक रन, हर रन को बचा रहे हैं वो।
काफी बेहतरीन फील्डिंग, फील्डिंग भी काफी अच्छी रही है। गेंदबाजी लाइन और लेंथ पर कर रहे हैं, उनका साथ फील्डर भी उसी तरह से दे रहे हैं और इसी कारण थोड़ा सा कंट्रोल तो यहाँ जरूर है। विकेट जा चुके हैं, चार रन बने हैं छह, जबकि दूसरा और प्रगति पर एक बड़ी प्रतियोगिता गुजरात धमाका बिग बैश का आज पहला दिन। एक ही सीजन में tenniscricket में पूरे भारत का रिकॉर्ड है। और एक बेहतरीन गेंद सुल्तान के द्वारा और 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 एक बेहतरीन गेंद जिन्हें सीधा विकेट कीपर के हाथ में जाती हुई और, और एक बल्लेबाज को वापस लौटना पड़ा।
जिसकी आप बात कर रहे थे कि एक साथ चार राज्यों में बिग बैश का बड़ा धमाका चल रहा है, इसके पीछे आपकी टीम, आपकी मैनेजमेंट का बड़ा योगदान है सर।
नहीं हो सकता। आपको देखेंगे यहाँ आ, किस तरह से cricket होता है, क्या आ, आपको क्या करना चाहिए, किस तरह के गेंदबाज चाहिए, किस तरह के बल्लेबाज चाहिए प्रोफेशनल cricket में। इस लेवल पर आपको जब उतरते हैं तो आने वाले समय में ऐसा नहीं है, शंकर इलेवन उड़ीसा भी आने वाले समय यहाँ से हार मारने वाली नहीं है, आने वाले समय में उभर के आएगी। मगर अभी भी ये मैच खत्म नहीं है और पारी भी खत्म नहीं हुई है, पांच विकेट वापस लौट चुके हैं।
जी हाँ बिल्कुल, ऐसे ही आप हमें दुआ आशीर्वाद देते रहें कि कभी हम बिग बैश का बड़ा ट्रॉफी कालाहांडी ले जाएं, ऐसे ही हमें प्रोत्साहित करते रहें। एक बड़ी टीम लेकर आएंगे अगली बार। निश्चित तौर पे इस बार काफ़ी निराश किया है। स्कोर बोर्ड पे देखें तो जीरो और पाँच का ये लेवल लगा हुआ है, काफ़ी निराशाजनक। कैसे सुधार सकते हैं सर?
सर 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 सुधार सकते हैं, ये cricket का खेल है। अभी आपके चेहरे पे निराशा है, मगर जैसे ही छक्के चौके चालू हो, हो जाएंगे आपके चेहरे पे हंसी भी आएंगी। ये cricket का खेल हंसाता भी है, रुलाता भी है।
जी हाँ बिल्कुल, काफ़ी मज़ा आ रहा है सर आपके साथ पहली बार कमेंट्री करके।
और एक विकेट का पतन यहाँ होता हुआ स्टंप के सामने पाए गए और एलबीडब्ल्यू के जरिए और एक wicket.
Oh my God, oh my God, heart breaking चलता हुआ।
बिग बैश करेंगे हम वहाँ।
जरूर कोशिश तो जरूर रहेगी आने वाले समय में, मगर इस वक्त छह विकेट वापस लौट चुके हैं और छह रन बने हैं। रन बनाने होंगे यहाँ से और जितनी मेहनत की है शंकर भैया ने और जिस तरह से छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में बड़े बड़े टूर्नामेंट इस टीम ने जीते भी है, तो आने वाले समय में और कुछ अच्छा cricket वहां भी देखने मिलेगा। मगर यहाँ छह छह विकेट वापस लौट चुके हैं। गेंदबाजी क्या बेहतरीन, दुबई की टीम गेंदबाजी काफी बेहतरीन यहाँ करते हुए। सुल्तान पहली ओवर में अगर देखा जाए तो तीन विकेट हासिल किए थे संकेत ने, तीन रन देकर। दूसरे ओवर में अगर देखा जाए तो तीन ही रन दिए सुल्तान ने और तीन विकेट हासिल किए। दोनों गेंदबाजों ने बराबर की गेंदबाजी की अब तक। तीन विकेट तीन रन, तीन विकेट तीन रन, रन बने हैं छह, विकेट गए हैं छह। और तीसरे ओवर के लिए फिर एक बार संकेत पाटिल। ओहो, और एक विकेट वापस लौटता हुआ, गिल्लियां बिखेर दी और मराठी में कहना चाहूंगा दांडी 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 गुल।
सर जिसकी आप बात कर रहे थे, पहला ओवर तीन विकेट, दूसरा ओवर तीन विकेट, तीसरा ओवर जी हाँ काफी निराश किया है बल्लेबाजों ने। अब जो कुछ करना है ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करने है, आपके हाथ में खोने के लिए कुछ है नहीं, और जिसके पास खोने के लिए कुछ होता नहीं उसके लिए पाने
और पांच बजे कल पहला मैच शुरू होगा। आज पहला दिन था और कल के दिन पांच बजे यहाँ मैच शुरू होगा। इसकी जानकारी सभी दर्शकों के लिए भी है, क्योंकि आज भी काफी मात्रा में दर्शक यहाँ आ चुके हैं और कल के लिए भी, कल पहला मैच पांच बजे ठीक शुरू होगा। कल के दिन भी बड़े बड़े सितारे यहाँ नजर आएंगे और जिन्होंने टेनिस cricket विश्व में बड़ा बड़ा cricket खेला है, पूरे भारत में और गल्फ कंट्रीज में भी जाके cricket खेला है, ऐसे बड़े बड़े सितारे नजर आएंगे इस टूर्नामेंट में। गुजरात धमाका बिग बैश कल भी यहाँ नजर आएगा आपको और चार दिन के लिए ये प्रतियोगिता यहाँ हमें देखने मिल रही है। सातवां विकेट वापस लौट चुका है और जो गेंदबाजी करे, गेंद में घुमाव नजर आ रहा है इनके। इस बार बात जरूर बड़ा हिट लगाई दिया है और एक बेहतरीन स्ट्रोक, हम भी कुछ कम नहीं है दिखाते हुए, और थोड़ी सी हंसी तो तेज सर आपके चेहरे पर आ चुकी है क्योंकि छह रन आ चुके हैं।
जी हाँ बिल्कुल, सैम ने छक्का लगाकर कुछ तो राहत की सांस दी है टीम को। जी हाँ, सैम के बल्ले से।
सैम जो जम्मू से बिलोंग करते हैं और उनके बल्ले से एक बड़ा स्ट्रोक यहाँ आता हुआ, गेंद थोड़ी सी आगे थी, अंदर की तरफ आती हुई और इस गेंद को मिड विकेट की दिशा में छह रनों के लिए भेज दिया। बारह रन बने हैं। ओ हो हो हो, इस बार फिर एक बार बाहर की तरफ गेंद को घुमाया, कभी अंदर कभी बाहर। क्या बेहतरीन गेंदबाजी कर रहे हैं। एक बड़ा स्ट्रोक आया मगर उसके बाद कमबैक भी बेहतरीन हुआ। नौ रन खर्च किए उन्होंने अब तक, चार विकेट हासिल किए। क्या आज के रात का और एक फाइफर देखने मिलेगा? मगर
कहीं ये लो स्कोरिंग मैच ना हो जाए, जिस तरह से बल्लेबाज खेल रहे हैं। इस बीच यहाँ दो खिलाड़ी के बीच गिरता हुआ थोड़ा सा और ट्राई करते थे, गेंद के आसपास जा सकते थे, दूसरे रन लेने का प्रयास, लेकिन साथी खिलाड़ी ने मना किया। एक रन की दौड़ और इस एक रन के साथ धीरे से बढ़ता हुआ स्कोर, मात्र तेरह रन, सात विकेटों के नुकसान पे। यहाँ से तो एक ही बात परिलक्षित होती है कि आप पूरे ओवर खेलें, रन जितने भी बने, फाइट करने की सोचें। मनीष नाम बड़ा है।
और एक अच्छी गेंद यहाँ संकेत के द्वारा और इस ओवर में भी काफ़ी अच्छी गेंदबाजी रही, मगर इस ओवर में रन बने हैं मनीष और सैम। ये दोनों कोशिश, ये दोनों की कोशिश जारी है हमारे टीम के लिए एक अच्छे और जबकि छः ओवर का मुकाबला है, छत्तीस रन तो हमें बनाने होंगे और वहाँ तक जाने की कोशिश तो ज़रूर होगी। और क्या खूबसूरत मैदान, खूबसूरत ग्राउंड है जैमसन क्रिकेट स्टेडियम, चिखली गुजरात। ओ हो हो, और एक बेहतरीन गेंद देखते देखते ये ओवर में भी खूब खत्म भी हो चुका है और तीन ओवर के खेल के समाप्त होने के बाद तेरह रन बने हैं और सात विकेट वापस भी लौट चुके हैं। देखना होगा आने वाले तीन ओवर में क्या होगा। जैमसन क्रिकेट स्टेडियम, चिखली गुजरात, ये बेहतरीन नज़ारा। देखिए काफ़ी मात्रा में दर्शक भी है और रमेश भाई जो यू यूएस से बिलोंग करते हैं, यूएस में रहते रहते हैं, मगर उनके द्वारा निर्मित किया गया एक जैमसन क्रिकेट स्टेडियम एक शान है चिखली की। और क्या बेहतरीन टूर्नामेंट भी पूरे भारत का और पूरे विश्व का tenniscricket आज इस जैमसन क्रिकेट स्टेडियम को देख रहा है। और आने वाले तीन दिनों में इसी मैदान के ऊपर पूरे भारत से कश्मीर के खिलाड़ी आज खेल रहे हैं और कल परसों के दिन केरला के खिलाड़ी भी यहाँ खेलेंगे, कल कोलकाता के खेलेंगे, पूरे भारत से खिलाड़ी यहाँ खेलते नजर आएंगे जैमसन क्रिकेट स्टेडियम पर। और आते ही बड़ा हिट लगाने की कोशिश पहले ही गेंद पर, जिस तरह से चार विकेट लिए संकेत ने, उसी तरीके से अगर देखा जाए तो सुल्तान ने भी चौथा विकेट लिया।
ચેક. તો મિત્રો આપણી વચ્ચે ભરતભાઈ પટેલનું આગમન થયેલ છે. સાહેબ આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે. 7070 Niket Sports presents Gujarat Dhamaka Big Bashમાં આપનું ઉમળકાભેર સ્વાગત કરતા અમને અત્યંત હર્ષ થાય છે. Welcome 7070 Niket Sports presents Gujarat Dhamaka Big Bash में हमारे साथ अ, भरत भाई पटेल, इनका शुभ आगमन हुआ है। आपका हार्दिक स्वागत है, धन्यवाद।
आठ विकेटें, दो विकेटें हाथ में हैं। क्या दुबई की टीम जल्दी से दो विकेटें लेंगे या फिर ये दो बल्लेबाज पूरा ओवर खेलेंगे? क्या लगता है सर आपने?
मुझे लगता है फिर भी ये दोनों बल्लेबाज खेलेंगे यहाँ से और कुछ साझेदारी करने की कोशिश जरूर होगी, मगर
ओ my God, oh my God, जल्दी से सर।
और एक विकेट का पतन यहाँ होता हुआ, नौवां विकेट वापस लौट चुका है। क्या गेंदबाजी कर रहे हैं सुल्तान इस टूर्नामेंट का और एक फाइफर, पांच विकेट हासिल किए सुल्तान ने, जिन्हें स्विंग का सुल्तान कहा जाता है। रन दिए हैं सिर्फ तीन और विकेट लिए हैं पांच। नाम है सुल्तान।
मुल्तान का सुल्तान।
ओहो, इकोनॉमी 2.25, वाह बेहतरीन गेंदबाजी सुल्तान। अभी भी उनकी कुछ गेंदें शेष है और एक विकेट अभी भी बाकी है। तेरह रन बने हैं। cricket है, हार जीत तो चली चलती रहती है।
अगर रिप्ले की बात करें सर, गेंद टप्पा खाने के बाद जिस तरह से मूव हुई है, बल्ला घुमा, क्रॉस द लाइन चले गए थे और शॉट खेलने के बाद निराश।
सर दोनों गेंदबाजों ने एक बात की है, ज्यादा ते, तेजी से गेंदबाजी नहीं की है, गेंद को घुमाव देने की कोशिश की है। विकेटों के दोनों तरफ गेंद को घुमाने की कोशिश दोनों बल्लेबाजों ने लगातार की। इस बार जड़ में करना चाहते थे और व्हाइट बॉल करार दी अंपायर ने। एक रन यहां से आता हुआ, यहां से एक एक रन काफी महत्वपूर्ण होगा।
जी हाँ बिल्कुल, अगर आपने मैच
और देखते देखते और एक बिंदी गेंद यहां आती हुई सुल्तान द्वारा, मगर इस यहां से इस पारी को कहां तक लेके जाएंगे? आखिरी विकेट है। इस बार भी अच्छी गेंद, हल्के हाथों से इसे ऑन साइड की दिशा में खेला, ढकेला, स्क्वायर लेग की दिशा में ये गेंद और एक रन से स्कोर आगे जाता हुआ पंद्रह रन। आकाश जहांगीर जिन्होंने आज आ, काफी बेहतरीन कैच, फील्डिंग का प्रयास भी काफी अच्छा किया, थोड़ी सी चोटिल। ओहो, और एक बेहतरीन गेंदबाजी सुल्तान की सराहना करनी ही होगी।
छह ओवर में आप इस तरह से रक्षात्मक ढंग से खेलते हैं जबकि बल्ला आपने घुमाना चाहिए।
और आपका सुना भी उन्होंने, बल्ला तो घुमाया है और गेंद सीमा, शायद पहले से आप ये कहते हैं, और गेंद सीमा रेखा के बाहर जाती हुई चार रनों से स्कोर आगे जाएगा। छलांग ली स्कोर ने और अठारह रन पर जा भी चुका है
जी आप बल्ले को आप जोर से घुमाइए, गेंद आए या ना आए, रक्षात्मक ढंग से ना खेलिए, निराश मत करिए दर्शकों को, एक बड़ी टीम है आप।
सुल्तान। पांच विकेट हासिल किए इस पारी में, दूसरा फाइफर इस टूर्नामेंट का। इस बार भी जड़ में करना चाहते थे, उस गेंद को सामने की दिशा में खेला, एक रन से संतुष्ट।
और ऑन डिमांड आ रहा है सर आपके लिए कि थोड़ी सी मराठी भी हो जाए, तो मैं चाहूंगा दो लाइन।
सुलतान ज्यांनी जबरदस्त गोलंदाजीचं प्रात्यक्षिक या ठिकाणी दाखवलं. चार ओव्हरचा खेळ संपलाय आणि धावसंख्या वीस झाली आहे. नऊ विकेट माघारी परतलेले आहेत. खास प्रेक्षकांमधूनच मागणी आली की थोडीशी मराठीमध्ये समालोचन होऊ दे आणि ते करण्याचा प्रयत्न या ठिकाणी. संकेत सुरुवातीला धक्के धक्क्यामागून धक्के दिले. त्यानंतर जर पाहिलं तर सुलतान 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 या पाहायला मिळाले. चार ओव्हर नंतर नऊ विकेट माघारी आणि वीस धावा धाव फलकावर केवळ आपल्याला पाहायला मिळत आहेत. परंतु एक ओव्हर अजूनही बाकी आहे आणि पाहूया दोन ओव्हर अजूनही बाकी आहेत. या दोन ओव्हरमध्ये काय होईल ते पाहायचं आहे. शेवटची जोडी सुद्धा इतिहास घडवू शकते असं आपण पाहिलंय. आखरी आखिरी बल्लेबाज है, आखिरी जोड़ी है, यहां से अगर साझेदारी बनती है तो देखना होगा क्या होगा आने वाले समय में। गेंदबाजी के लिए प्रसन्ना, प्रसन्न पाटिल इस बार स्क्वायर लेग की दिशा में इस गेंद को खेला और एक रन से स्कोर आगे जाता हुआ 21 रनों पर प्रसन्न पाटिल और एक पाटिल। आज के दिन बहुत सारे पाटिल यहाँ देखने मिले। मुझे लगता है यहाँ से सांसद, सांसद भी चंद्रकांत पाटिल है,
क्या बात है सर।
बराबर ना? 21 रन बने। प्रसन्ना, हो हो हो, बेहतरीन गेंद, उछाल थी, बैक ऑफ द लेंथ थे और वहां से गेंद को उछाल दी और बाहर की तरफ कट करते हुए सीधा विकेट कीपर के हाथों में। नौ विकेट वापस लौट चुके हैं, फिर भी डटे हुए दोनों बल्लेबाज मनीष और अरबाज। अरबाज जिन्होंने एक बड़ा हिट भी लगाया है, तो देखना होगा मनीष और अरबाज अपने दस गेंदे अभी भी शेष है, क्या खेल पाएंगे दस गेंदे? ऑफ स्टंप के बाहर फिर एक बार गेंद यहाँ देखने मिली, थोड़ा सा शफल होके खेलना चाहते थे मगर और एक बिंदी गेंद यहाँ आती हुई इक्कीस पर नौ।
अभी तो आप सबसे पहला काम यही करिए कि जी हाँ रिव्यू लिया है इस समय, रिव्यू भी देखते हैं इस समय।
आज पहले ही दिन काफी मात्रा में दर्शक भी यहाँ देखने मिले और इस पूरे बेल्ट में काफी अच्छा cricket आज ही नहीं तो बहुत सालों से खेला जाता है। मुंबई से भी बहुत सारे खिलाड़ी, बहुत सारे टीम पिछले बहुत समय से यहाँ आते हुए। फेयर डिलीवरी, अच्छी गेंद थी ये प्रसन्ना की, शफल होके खेलना चाहते थे और डॉट बॉल। फिर एक बार प्रसन्ना, मनीष, इस बार वाइट बॉल।
एक रन मिलता हुआ बाईस रन। जी हाँ, टप्पा खाने के बाद थोड़ी सी बाहर।
अभी तो आपने एक ही काम करना है सर, आपने पूरे ओवर खेलने हैं। छः ओवर में अगर आप इतनी बड़ी टीम है ऑल आउट हो जाते हैं तो ये दुखद बात होगी। तो मैं कहूँगा विकटें बचा कर चलें, छः ओवर खेलें, रन कम बने, कोई इशू नहीं।
मैं तो कहूँगा अगर छह ओवर खेले तो जीत से कम नहीं होगा शंकर इलेवन उड़ीसा के लिए।
बिल्कुल।
या भी हल्के हाथों से इस गेंद को खेला और अच्छा फुटवर्क वहाँ दिखाते हुए फिर एक बार दो रन यहाँ लेते हुए दोनों बल्लेबाज। आखिरी जोड़ी मैदान के ऊपर है मगर अच्छा cricket खेल रही है। इस शायद इसी तरह से कैसे शुरू शुरू से अगर बल्लेबाजी होती थी तो स्कोर यहाँ से अगर अब हम देख रहे हैं चौबीस मगर पचास साठ तक तो जा सकता था जरूर।
अभी भी मौका है बल्लेबाजों के पास कि किस तरह से आप अपना बल्ला चलाते हैं, अपना दमखम दिखाते हैं इस मैदान पर। इसे धकेलने की कोशिश, लेकिन गली पर खड़ी खिलाड़ी हैं तैनात। अब तक खिलाड़ियों की अगर बात करें, बल्लेबाजों की बात करें सर, तो अटैकिंग नहीं दिखे हैं अब तक। सबसे बड़ा जो हथियार होता है वो आक्रमण होता है, डिफेंडिंग खेलते रहे हैं।
सर उसका कारण है कि शुरू में जो विकेट आए, इस बार भी हल्के हाथों से गली की दिशा में इस गेंद को खेला और उसके दरमियान एक रन तो जरूर पूरा किया। एक रन से स्कोर आगे जाता हुआ। अच्छी गेंदबाजी प्रसन्न पाटिल के द्वारा भी रही। इस ओवर में पाँच रन खर्च किए, कोई विकेट नहीं आया और सराहना करनी होगी दोनों बल्लेबाजों की कि बचा के रखा विकेट। 25 रन बने हैं और एक ओवर अभी भी शेष है, नौ विकेट वापस लौट चुके हैं। गुजरात धमाका बिग बैश निकेत 7070 sports के जरिए प्रस्तुत ये प्रतियोगिता। आज पहला दिन, मगर कल के दिन साढ़े चार बजे टॉस होगा, सवा चार बजे रिपोर्टिंग होगी और पांच बजे पहला मैच कल के दिन का शुरू होगा। कल के दिन भी tenniscricket विश्व के बड़े बड़े सितारे नजर आएंगे गुजरात के चिखली में।
जी हाँ बिल्कुल, और सारे दर्शकों से गुजारिश रहेगी कि जल्दी से आ जाएं मैदान पे, बिल्कुल अच्छा मैच आपको देखने को मिलेगा। आज उतने छक्के चौके हमें देखने को मिले नहीं जिस उम्मीद के साथ दर्शक आए थे छः छः ओवर के मैच में। बल्लेबाजों ने भी थोड़ा निराश किया है, लेकिन कल के मैच में बिल्कुल बड़े बड़े हिट देखने को मिलेंगे। कहीं डेढ़ सौ भी देखने को मिला है सर छः ओवर में।
cricket है, कुछ भी हो सकता है सर, असंभव इस cricket के खेल में कुछ भी नहीं। आखिरी ओवर अंगद पाटिल इस बार उछालती इस गेंद में और घुमा के खेला है सीमा रेखा के बाहर, रन मिलेंगे छह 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 सिक्सर।
क्या बात है, क्या बात है।
और रन इकतीस बने हैं। अब देखिए cricket के खेल में कुछ भी हो सकता है, जैसे आपने मेरे को सवाल पूछा था और देखिए रन इकतीस बने हैं। आखिरी वक्त को इस खेल में कुछ भी नहीं कहा सकता, आखिरी गेंद जब तक नहीं डाली जा सकती तब तक कुछ भी हो सकता है, ये cricket है। इस बार व्हाइट बॉल, स्कोर एक रन से फिर एक बार आगे जाता हुआ, रन बने हैं।
थर्टी टू, बत्तीस रन बने हैं। जब चर्चा तो हम छत्तीस की कर रहे थे, तो देखना होगा यहाँ से छत्तीस जरूर होंगे या छत्तीस से ज्यादा होंगे। ये दिल मांगे मोर।
आपका पूर्वा पूर्वानुमान बिल्कुल सही है।
बल्ले का किनारा, गेंद सीमा रेखा के दिशा में जाती हुई और जिसकी चर्चा कर रहे थे छत्तीस, छत्तीस रन बने हैं आखिरी जोड़ी मैदान के अंदर और ये साझेदारी दसवें विकेट के लिए बनी है सर।
जी हाँ, बिल्कुल सही पूर्वानुमान है आपका। छत्तीस तो क्रॉस कर गए हैं और चार गेंदे और हैं, तो क्या चार गेंदों पे और चार छक्के लगाने की कोशिश करेंगे बल्लेबाज? करना चाहिए उन्हें।
आप, आप तो अंदाजा पचास के ऊपर वाला लगा रहे हैं। देखना होगा। अंगद पाटिल अच्छे गेंदबाज है। अंगद की इस गेंद को घुमाकर खेलना चाहते थे, हवा में गेंद कोशिश तो जरूर कर रहे हैं, वहां खिलाड़ी कैच नहीं हुआ, पवन केने थे और एक रन, दो रन या, या दोनों बल्लेबाजों ने पूरे किए और रन बने हैं थर्टी एट।
उसमें दिख जाएगा ऑनलाइन।
थर्टी एट रन बने हैं। यहां से फाइट हो सकती है, कम इस स्कोर में भी फाइट हो सकती है। थर्टी एट रन बने हैं, क्या बात है। मनीष और अरबाज की सराहना करनी होगी। आखिरी, ओहो, इस बार लेंथ पर गेंद थी, लेंथ से सीधा विकेट कीपर के हाथ में जाती हुई। यहां से स्कोर थोड़ा सा सम्मानजनक तो हो चुका है। गुजरात 2023 बिग बैश धमाका 7070 जो एक ब्रांड है और पूरे भारत tenniscricket विश्व में 7070 ब्रांड के नाम की चर्चा है और 7070 धमाका बिग बैश की भी चर्चा है। पिछले दो तीन साल में तो काफी मात्रा में लॉकडाउन के बाद जो पहला लॉकडाउन लगा था उसके बाद पहला टूर्नामेंट मुंबई के सोमैया ग्राउंड पे हुआ, उसके बाद सूरत गुजरात, उसके बाद दिल्ली, उसके बाद
करण पूछ रहे हैं।
फेयर डिलीवरी। मनीष और अरबाज की ये पारी पूरा उड़ीसा याद रखेगा। उड़ीसा फेमस है पुरी के जगन्नाथ मंदिर के लिए, उड़ीसा फेमस है सूर्य मंदिर के लिए।
मैनेजर मैनेजर
नाम क्या है?
ये जितेंद्र कुलदीप।
जितेंद्र कुलदीप जो मैनेजर है इस टीम के। और एक अच्छी गेंद आती हो, 38 पर रुका हुआ है स्कोर। इस आखिरी विकेट के साझेदारी ने थोड़ी सी मैच में जान तो जरूर डाली है। फिर एक बार अंगद पाटिल मनीष के लिए बड़ा हिट और एक बड़ा धमाका यहां करते हुए बल्लेबाज मनीष, और इस गेंद को भी भेज दिया सीमा रेखा के बाहर। रन मिलेंगे छह, सिक्सर, सीमा रेखा पार, षटकार।
छः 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 बार बोलो ना सर।
नूर सर, आपका स्वागत है और पूरे गुजरात में आप सभी के नाम की चर्चा ज़रूर सुनाई मिलती है। अजीत सर हो, राज सर हो, आचार्य सर हो, आप हो, और आज आपके साथ भी कमेंट्री करने का मौका हमें भी मिल रहा है। और क्या कहेंगे सर 7070 धमाका बिग बैश के बारे में जो चिखली में खेला जा रहा है?
जी बिल्कुल, देखिए चंद्रकांत सर, जैसे अजीत सर बता चुके हैं कि सबसे बड़ी इनामी राशि अगर गुजरात, साउथ गुजरात में खेली गई हो तो ये बिल्कुल 70 70 यानी कि निकेत स्पोर्ट्स द्वारा गुजरात धमाका बिग बैश है, जिसमें 9 लाख की इनामी राशि है। ये गुजरात में अभी तक कहीं पर भी नहीं हुआ।
और ये सौभाग्य भी है हमारा कि आज हरीश सर है, आप है, आप लोगों के साथ कमेंट करने का एक सौभाग्य प्राप्त हुआ है। तो ये बिल्कुल धन्यवाद जाता है 7070 को जी, बिल्कुल तारीफ सैयद सर का हम शुक्रिया अदा करेंगे कि ये मौका दिया गया वैसे गुजरात धमाका बिग बैश में।
सर रन 45 रनों की जरूरत है, मगर मैं यहाँ से भी कहूँगा कि उड़ीसा टीम यहाँ से शायद शुरू में एक दो झटके दे। पिछले मैच में हमने दे-, जैसे देखा था तो मैच में आने की कोशिश उनकी रहेगी, मगर दूसरी तरफ दुबई टीम काफ़ी अच्छी तैयारी से यहाँ आई है। दोनों बल्लेबाज मैदान के ऊपर जो दाखिल हुए अच्छे, अ, टेनिस cricket विश्व के अच्छे बल्लेबाज है। एक तरफ रजत मुंडे, दूसरी तरफ आकाश जांगिड़। अ, मैच को और पारी को किस तरह से आगे लेके जाना है दोनों को बराबर मालूम है, देखना होगा। अ, एक तरफ उड़ीसा की टीम है और दूसरी तरफ दुबई की टीम यहाँ नजर आती हुई। और इस मैच में विशाल, एक तरफ विशाल कुमार जो, अ, कप्तान के रूप में है और टीम उड़ीसा के, और दूसरी तरफ भूषण पाटिल, अ, कप्तान है। और देखना होगा 45 रनों का पीछा किस तरह से किया जाता है।
अब देखिए चंद्रकांत सर, इस मैच को मैं इस तरह से देखता हूं कि जिस तरह से ये गेंदबाजी दुबई की ओर से हुई थी, ये गेंदबाजी वैसे रू-, उड़ीसा की ओर से भी दोहराई जा सकती है, क्योंकि कहा जाता है cricket अनिश्चितताओं का खेल है। जब तक आखिरी गेंद ना फेंकी जाए और आखिरी विजय रन ना लिया जाए तब तक आप किसी भी मैच का डिसीजन नहीं दे सकते।
बल्लेबाजी के लिए मैदान के अंदर यहाँ आते हुए रजत मुंडे, जो महाराष्ट्र के रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट के खालापुर तहसील के चांभारली गांव से बिलोंग करने वाले खिलाड़ी है, स्ट्राइक पर तो नॉन स्ट्राइक के ऊपर मुंबई के घाटकोपर पंतनगर से बिलोंग करने वाले खिलाड़ी आकाश जांगिड़ बल्लेबाजी के लिए, मगर दूसरी तरफ गेंदबाजी के लिए सौरभ, सौरभ सैनी खुद का पहला और पारी का पहला ओवर लेके 45 रनों का पीछा करना है टीम दुबई को। और गेंदबाजी के लिए सौरभ सैनी सामने रजत मुंडे। पहली गेंद अच्छी गेंद थी, लेन पर की ये गेंद कवर्स के दिशा में, आ, दिशा में ढकलने की कोशिश जरूर यहाँ थी और कामयाब भी रही और एक आत्मविश्वास भरा स्ट्रोक किया। पहले गेंद पर ऐसा ज-, जरूरी नहीं कि सिक्स ही मारे, एक सिंगल रन भी दे-, ले सकते हैं नूर सर।
जी बिल्कुल, देखिए हर एक मैच में सिंगल्स और डबल्स एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जैसे सिक्सर और चौके आवश्यक है, सिंगल्स डबल्स भी आवश्यक है। जब आखिरी गेंद के ऊपर 3 रनों की जरूरत होती है तब वो सिंगल्स याद आते हैं। ये सिंगल से शुरुआत कर चुक-, चुके हैं। वैसे रजत एक रन लेकर अब स्ट्राइक एंड पर आए हैं आकाश जांगिड़।
आकाश, सौरभ सैनी, सौरभ की इस गेंद को स्क्वायर लेग की दिशा में खेला, आकाश की बल्ले से आता हुआ एक बेहतरीन स्ट्रोक। आकाश ने गेंद को आकाश दिखा दिया और 4 रनों से यहां स्कोर आगे जाता हुआ। आकाश की शुरुआत 4 रनों से, 4 4 4 चौका।
जी बिल्कुल, जिस डालकर ये जो स्ट्राइक रोटेट कराई थी उसका भरपूर फायदा उठाया यहाँ पर आकाश ने, चौके में तब्दील किया, पांच पर पहुंचाया स्कोर को। अगली गेंद लेकर एक बार फिर गेंदबाज सौरभ।
सौरभ, ओहो, इस बार काफी अच्छी गेंद यहाँ देखने मिली। जड़ में करना चाहते थे, जड़ में की, कि थोड़ा सा शफल होकर ऑन साइड की दिशा में खेलना चाहते थे जनाब तारिफ सैयद साहब और फरदीन काजी, जिस खिलाड़ी के नाम के चर्चे भी इस वक्त tenniscricket विश्व में चलते हुए। फरदीन काजी ये भी कल के दिन आपको खेलते हुए नजर आएंगे, इन एक्शन रहेंगे कल गुजरात धमाका बिग बैश में। आकाश, आकाश जांगीड़, ओहो, बेहतरीन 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 कमबैक यहाँ करते हुए। देखिए टप्पा खाने के बाद अंदर की तरफ आती हुई गेंद, इसके पहली गेंद जड़ में की थी और इस वक्त लेन पर की गेंद अंदर की तरफ आती हुई, अच्छा कमबैक।
जी बिल्कुल, देखिए जिस तरह से पहली दो गेंदों के ऊपर पांच रन आए, उसके बाद एक अच्छा कमबैक, अच्छी वापसी है, दो गेंदों को डॉट निकाला। और चंद्रकांत सर, आप बात कर रहे थे फरदीन काजी की, आ ये करारा हिट देखना होगा, फाइनल के क्षेत्र में गेंद को पहुंचाया है, आखिरकार ये गेंद जाती हुई सीमा रेखा के बाहर छह रनों के लिए। ये बहुत ही बेहतरीन सिक्सर आकाश के बल्ले से। पहले दो गेंदों को स्टडी भी किया था और उसके बाद ये परिणाम के तौर पर सिक्सर लगाया गया है आखिरकार, और स्कोर को अब दो अंकों में प्रवेश करवा दिया, ग्यारह पर पहुंच चुका है। हाँ तो चंद्रकांत सर, फरदीन काजी इस साल best opener of the year के अवार्ड से भी नवाजे गए आईटीसी में, इंडियन tenniscricket अवार्ड्स में।
11 रन बने हैं, जबकि बल्लेबाजी के लिए हम देख रहे हैं आकाश जांगीड़, जिन्होंने एस ipl गोवा 10 लाख की इनामी राशि वाली टूर्नामेंट में बेस्ट बैटर का खिताब से भी नवाजा गया था। ये बल्लेबाज नाम है आकाश। इस बार सामने की दिशा में सीधे बल्ले से खेलते हुए इस गेंद को भेज दिया सीधा सीमा रेषा पार, छह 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 रनों के लिए।
देखिए बिल्कुल फॉर्म में बल्लेबाजी हो रही है, पहले चौका, उसके बाद दो गेंदों को स्टडी करना, उसके बाद लगातार दो सिक्सेस लगाना, ये बिल्कुल अपनी टीम को आसानी से आगे ला-, ले जाया जा रहा है, जहां पर चुनौती है पैंतालीस की, अब चाहिए केवल अट्ठाईस मैच को जीतने के लिए आने वाली तीस गेंदों में। निर्धारित छह ओवरों का ये मैच।
एक ओवर के बाद 17 रन बने सर। देखिए आखिरी जो, अ, छक्का जो उन्होंने जड़ा, क्या फुटवर्क था, क्या टाइमिंग था, बैट का फ्लो एकदम प्रॉपर था और, अ, इसी तरीके से रन जरूर बनते हैं। और, अ, 17 पर जाता हुआ ये स्कोर, ये पूरी 11 वॉरियर टीम हम देख रहे हैं। दुबई शमी भाई की ये टीम, खेमे में थोड़ा सा यहाँ आनंद का वातावरण।
जी बिल्कुल, क्यों ना हो, अगर मैच जीतते हैं तो इसके बाद एक और मौका है और उससे भी जीत कर आगे जाने का मौका है।
विशाल गेंदबाजी के लिए जम्मू कश्मीर से बिलोंग करने वाले ये खिलाड़ी आज गुजरात में दाखिल हुए हैं अपनी टीम के लिए। शंकर इलेवन उड़ीसा, शंकर मुंगराज जी जो उड़ीसा से बिलोंग करते हैं, धर्मगढ़ से बिलोंग करने वाले, चिचिया धर्मगढ़। ओहो, आते ही पहले गेंद पर हल्ला बोल दिया है और इस गेंद को भेज दिया है और एक बड़ा हिट, छह रन, बड़ा धमाका, धमाका बिग बैश में, बिग स्ट्रोक, बिग धमाका, धमाका बिग बैश।
जिस तरह का ये नाम है गुजरात धमाका, धमाके यहाँ पर अब किए जा रहे हैं। देखिए एक और बड़ा हिट सिक्सर के रूप में, और ये सिक्सर अब रजत के बल्ले से। एक बार फिर इस बार सीधे बल्ले से खेला है लॉन्ग ऑन के क्षेत्र में, खिलाड़ी वहां पर मौजूद थे लेकिन पहुंच नहीं पाए। बिल्कुल ये चार रन मिलेंगे इस गेंद के ऊपर चौके के साथ। अब स्कोर आगे बढ़ता हुआ सत्ताईस रन, सत्ताईस रन,
27 जीत की दिशा में जाती हुई ये टीम। ओहो, और एक बेहतरीन स्ट्रोक आता हुआ रजत मुंडे। इस नाम की चर्चा पूरे tenniscricket विश्व में है और आज गुजरात में उसके नाम के चर्चे। रजत मुंडे के बल्ले से आता हुआ और एक बेहतरीन छक्का।
देखिए ऐसा लग रहा है कि जल्दबाजी में है थोड़े से। इस बार जमीन के समानांतर खेलने पर मजबूर किया, अच्छी गेंदबाजी हुई विशाल द्वारा। देखिए कमबैक किया है, सिक्सर लगाने के बाद अब मौका नहीं दिया गया, लेकिन तैंतीस पर पहुंच चुकी है इलेवन वॉरियर्स। एक और अच्छी गेंद, इस बार ऑन साइड के क्षेत्र में खेलने का प्रयास किया गया था, वैसे नो बॉल का संकेत मिला अंपायर्स की ओर से। देखिए एक और अतिरिक्त रन वैसे आ चु-, आ चुका है, स्कोर बोर्ड के ऊपर जुड़ता हुआ ये रन और स्कोर अब पहुंच चुका है थर्टी फोर, चौंतीस रन। देखिए फ्री हिट है, क्या फायदा उठाएंगे देखना होगा रजत। एक बार फिर इस बार ऑन साइड के क्षेत्र में एक बार फिर देखिए फ्लिक कर दिया है, आखिरकार गेंद जाती हुई एक टप्पा खाने के बाद चार रनों के लिए और चौके के साथ अब स्कोर आगे बढ़ता हुआ थ्री एट थर्टी एट। देखिए अगले मुकाबले के लिए ये जल्दबाजी कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि क्यों ना पिच, अ, अगला मुकाबला जल्दी से शुरू हो और उसके अंदर भी कुछ इसी तरह का फॉर्म लाया जाए बल्लेबाजी में। एक और नो बॉल का संकेत।
एक और करारा हिट, रोकना मुश्किल है इस बल्लेबाज को, नाम है रजत मुंडे। स्कोर वैसे समाप्त हो चुका है, स्कोर यहां पर जीत जीत चुकी है, मैच कंप्लीट हो चुका है सर। और यहां पर ELEVEN WARRIORS ने जीत दर्ज करा ली है अगले मुकाबले के लिए।
ELEVEN WARRIORS बनाम ELEVEN WARRIORS, ऐसा ही मैच होगा इसके बाद। तो समी भाई के लिए एक अच्छी बात होगी और एक नाराजगी वाली, एक टीम उनकी को जरूर क्वालिफाई होने वाली है और एक टीम हारने वाली, कौन सी उसके बाद के मुकाबले में जरूर पता चलेगा। मगर SHANKAR ELEVEN ODISHA जो धर्मगढ़ से बिलोंग करते हैं उड़ीसा के शंकर भाई मंगराज, उनका भी हम सराहना करेंगे। पहली ही उड़ीसा से पहली बार किसी।